दोस्तो नमस्कार, मैं अखिले सुरू एब बार फिर आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो प्रतिभा नमन के चवधवे एपिसोड में आज हमारे साथ हैं अंतर राश्ट्री ख्याती प्राप्त जोतिसा चार पंडित गोरी संकर जी सास्त्री सास्त्री जी जितने अच्छे जोतिसा चार हैं उतने ही अच्छे साहित्या चार भी हैं और कर्मकार्ण विसे सक्ग हैं वास्तु सास्त्र विसे सक्ग हैं तो आईए हम मिलते हैं पंडित गोरी संकर सास्त्री जी से सास्त्री जी सबसे पहले तुम्हें आपका स्वागत करता हूं और सबसे पहले आपसे मैं जानना चाहूंगा आपकी पारिवारिक प्रस्ट भूमी के बारे में और आपकी सिख्षा लेक्षा बच्पन के बारे में देखिए, मेरा वालिकाल जो है, बड़ा संघर समय भीता है, शैसावकाल से, साथ वर्स की अवस्था से, मैं अपना मेरा जन्म जो है, सो हुसंगबाद जिले के अंतरगत, शाणिया के पास सर्दा ग्राम में हुआ है, और मेरे माता, पिता और हम चार भाई थें, तो दोनों भाई एक गड़वारे में और एक गोटे गाउं में रहा करते थें, और मैं अपने भाई, एक सहिने भाई और पिता जी और माता जी, हम जो है, तो बड़काल में, पिता जी की माली हलत ठीक नहीं थी, उन्होंने अपने जीवन को बड़ा संघर्स में बिज़ाया है, उसी क्रम में मैं भी पिरोहित हो गया, और मैं उन्हें के संघर्सों के साथ जीवन जीने का आदी पड़ गया था, सेसवकाल में ही पिता जी का स्वर्गवास हो गया, जब पिता जी का स्वर्गवास हो गया, और साथ वर्स की अवस्था से मैंने अपना घर छोड़ दिया, गड़रवारे के पास सीरे गाओं में मेरे मंजने भाई रहा करते थे, वो मंदर में एक पुजारी थे, तो उनके पास मैं दूसरी और तीसरी कच्छा पढ़ने के लिए मैं गया, मतलब आग पढ़ने के लिए गया, तो वो पढ़ाने लिखाने में कोई मान सिकता तो नहीं रखी, लेकर मैं पढ़ता गया कैसी करके, फिर एक बड़े भाई गोटे गाउं में पुलिस में थे, वो मुझे ले गए, और मुहां ले जाकरके उन्होंने जो हैसो दो-तीन में पढ़ाने के नाम से, पांच मीं और चोथी में नाम दिखाया, मैं पढ़ता भी गया, सुबह से साम पढ़ने के बाद आओं तो मेरे गोटे गाउं इस्टेशन पर एक होटल खुलवा दी, चाय की दुकान कहिए, यह मतलब वहीं रोड पर बैठ करके चाय बनाते थे, और इस्टेशन पर गोटे गाउं इस्टेशन पर चाय पिलाना थे, बहुत बढ़िया, सास्त्री जी एक विभूती तो अभी सरवोच सिखर पर बैठी थे जो इस्टेशन पर चाय बैचते थे और आप भी कम नहीं हैं उनसे, तो मैं चाय बनाते-बनाते, बैचते-बैचते इस्टेशन पर एक वाल में देखा कि एक कुछ छात्र, जो उनको देखने में साली ग् के दिखते थे, बड़े सुंदर दिखते थे और शिखा उनकी इतनी बड़ी सिखा थी, बाद छोले रहते थे, देखने में सुंदर वस्त बोड़ोती पहनते थे, उनको देखके में बड़ा आदर्स मानता था, मैंनकी यह जालायत रहता था कि क्या मैं ऐसा बन जाऊंगा अभी ऐसा सोच करके एक आद मैंने बिचार करता रहा और फिर जब उच्छात्र जब निकले थे फिर एक छात्र से मैंने पता पूछा तो वह ओंकार दुझ संस्क्रित विद्यार इंदौल में पढ़ते थे तो उन्हें ने वहां का पता दिखा दिया मेंने वहां का पता या पाइसा नहीं या पैसा तो तो मैं पृटी दिन अपने भाई से चुला करके एक चुणी पृटी दिन रखा करता था अब गहां रखूं पास में रखूं दू पकड़ लेंगे तो मैं रेटिंग करने जाता था एक किरो मीटर दूर गोटे गाउं में तो उहां पर एक मेरे पास पांच रूपे हो गया तो मैं वहां से ट्रेन में बैठके और वही सबसामान केटली एटी छोड़ करको मैं उसी बस ट्रेन में बैठके चला गया जब इन दौरत पर जाने बारी ट्रेन में वहां जाकर आउंका दौर्शंस्क्रिविद्यालाइज जहां का एड़ेस छात्रोन लिखाया था वहां जाकर करके मैं पहुंच गया मुझे अमेन अपनी विपन्नता दर्साइत उन्होंने प्रमेश दे दिया और वहां रहना खाना भोजन पानी निस्तुन्ख और आवास भी पढ़ावाद निस्तुन्ख महबं मैं दो साथ तक रहा और दो वरसों में मैंने प्रस्मा परिच्छा पास की और प्रस्मा परिच्छा संध्याबंदन करते दे सब करते रहा उसके वहीं पर एक सृदर्बटेले सास्त्री अहिल्या परिटन से आया करते थे और उन्होंने तो चाहत्रों को ले जाये करते थे कहीं निमंतर में तो उसी क्रम मेरे को लेगा है। मुझसे उन्होंने एक दिन कहा कि तुम हमारे घर रहो तो तुम्हारे जासो सारी भोजन पुहानी सब्स्था भी रहेगी और तुमको पढ़ाने के लिए हम भेज देंगे गोवर्मेंट संस्क्रिद्या रहने। तो मैं उनके बाद पर विश्वास करें उनके साथ चे लगा और पाट साला से निकल गया। मैं पुर्वेश किया उसके बाद मैं एक मेना दो मेना पढ़ने जाओं। पढ़ा लिए घर की सेवा में रख लिया। मैं उनके हाथ पैर दागों बर्तन देओं कपड़े दों मैं तब पूरी सेवाएं से साथ बरसों तक उन्हों ने पढ़ने नहीं दिया मेरे। एकदम निरक्षर भट्टाचारी रहा, वो श्रीदर भटेने सास्त्री की एक भती जी थी, उनके हाँ मेरा संपरग सा, बड़ी बहन थी मेरी वो, बड़ी बहन मान लिया था मैं, उन्हों न मेरे को एक दिल कहा कि फूपा जी जो है, वो आपको पढ़ने नहीं देंगे, और अब भाग जाओ यहां से, और आचारी होकर के ही आना, नहीं मूह नहीं दिखाना मेरे को, उनकी बात मेरे को दिमाग में लग गई, और मौका पाकर के मैं वहां से बनल्स चला गया, अब बनल्स जाने लगा, ट्रेक में बैठ गया था, तो मुझे मुझे मालूम नहीं कहा बनारास है कहां, तो वो जाकर के मैं कानपूर पहुँच गया, ऐसे जाना था बनारास और पहुँच गया, वहां जेगे हाउस का संस्क्रिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द वहां से मैं बनारस चल आ गया. बनारस जाकर के वहां पैसे नहीं थे तो किसी पर तो ए बिदाव टिकेट चल आ घया. महां पर पूछ कर के संस्कि विध्या रहा कहा है, लिए मुझे को पता ही नहीं था, कुछ बनारस पहली बार गया था, तो कैसी कर मैं पहरा कि मैं पहलो है नचेत्र दर्शन करने जाओ। वही से बोजन करते थे, तो एक छात्र से मैंने पूछा, मेरे को पढ़ने के लिए आया हूं, मैं कहीं विद्यालय हो तो बताओ, तो एक छात्र मुझे, वहां कानकुप्ज संस्क्रि विद्यालय है, दसाउस्चमेट घाट पर है, वहां पर मिस्त्रा जी का विद्यालय चलता तो पूर मद्धमा दो बर्स और उत्तर मद्धमा दो बर्स, याने चार बर्स की पढ़ाई मैंने तीन बर्स में कड़ डाली, और बहुत मनुयोग के साथ 24 गंटे के रास दिन पढ़ाई करता था, ऐसे करके मैंने पूर्समा मद्धमा करके एक राद मैं अब वहां विद्य का दिन ए और बारण से संस्केश्थ कीनिरे में भर्ती करा दिया, मैं भर्ती हो गया हुआ, उसमें अपने माँ से खर्च भी करता था, और मएरे ममी याने मेरी मता जी, घर से, गाउं से उनको नको पता सबको मैंने दें दिया, अलेकर मेरे पास कोई मिलने नहीं आहा भाई लेकिन माता जी क्योंकि पिता जी सांत हो गए थे माता जी घांस बैचने जाती थी उन्होंने किसी प्रकार से चाल आना दो आना एक आना इखट्टा करके और मेरे को दो रुपया बन जाते थे मन्येंडर करती थी खर्च के लिए प्रसंग आगया इसलिए थोड़ा सा मैं चमा करना तो इस प्रकार से मैंने वहाँ पर बारर्ण से संस्क्री विजद्यालाय से सास्त्री और आचारी किया आचारी करने के बाद मैं मैं पीएजी से थोड़ा सा किनी कारणों से बंचित रहा, नम्मरों में कुछ कमी थी, तो पीएजी करना चाहता था, लेकिन नहीं हो पाई, थोड़ी सी कमी के कारण, तो मैंने कि अब और पढ़ना हमेरे कर, तो मैंने हिंदी से एमे करने के लिए, लार बहादुर सास्ती वि जर्शों यहां से प्रस्थान करना चाहिए, अब कोई विएवसाय करना चाहिए, जौब करना चाहिए, यहां पर आया, तो यहां पर में हुषंगभण हैं, हुषंगभण, मैं नरंदा जी के किनारे, सेठानी घाट पर सत्तांग भण है, महां संतलों आते थे, और वो 35 रुपय मेरे मेरे को दिया करते थे तो एक साल तक मैं वहां सरसंग भवन में कुछ सरसंग में संचालक रहा उसके पस्दा मेरा मन उद्विग्ण होता रहा कि मैं इस प्रकार से जीवन कैसे चलेगा तो सर्विस होना चाहिए तो यहां पर मद्धुदेश में 28 वर्ष की अवरस तो सर्विस में ती- three सरकारी महराष्ट में तीस साल था तो महराष्ट मैं जाना चाहिए तो मैं बामबे पहुँच गया बामबे पहुँच करके अब मेरे पास पैसा ठाझा नहीं बामबे पहुँचा क्रॉस मेदान में बहुत से जगे जगे जोश सी लोग बैठे, कुछ दोता वाला, कुछ मेना वाला, कुछ हाथ का छप्पा लेकर बैठा, तो मैंने की सास्ती जी अब ये काम करो, अपने पास पैसे तो है नहीं है, अपन भी यह करो अभी ततकान खर चलाने के लिए, तो अपनों समय तक पढ़ी रही है, जोतिस में कुछ जानता नहीं था, तो वहाँ पर बैठे बैठे जो है सो, आदा गंटे, पौन गंटे के बाद मैं, जो जाड़ू लगाने वाली महिलाय जो होती है, वो जाड़ू लगाते आहीं, तो मेरे कुछ देख करके, आहीं तो आकी इस अज़ा करके वो गुजराती में वो ली, हाट करके किता में जोस हो, तो में तो मैं उसका हाट पकड़ करके, मैं ना हाट देखता था, ना जानता था, ना जोतिस जानता था, जो कुछ बत लहाँ, वो प्रभू की ऐसी क्रपा हुई जैसे हिरद्द्द्द्ध Aunty कोई मे इसको बसांग सबको अगर रख जिसका जो समस्यासी को अपने आप जोहसो भगवान बुलवा रहा था मैं तो इस प्रकार से वो नकल मैं मैं भूत कुछ आगे बढ़ गया फिर मैं लिए आप जोहसो जोतिश ही पढ़ना है अब तो मेरे को दिस्षिद्ध हो गई जोतिश उस के पच्चाब मैं वहां से धरा जिरूर करके और निकल गया मैं कि भारती विद्यावन के मुंसी का हुआ कटता था चोपाटी पर तो के मुंसी का भारती विद्यावन का मैं पता मालूम था मेरे को तो उहां पहुंच गया उहां जाकर मैं संस्क्त बोलना शुरू किया हिद मेरा समचार आदा गंटे बाद प्रिंसीपल के पास पहुंच गया तो भाई संकत प्रोहित वहा करते थे उन्होंने मेरे को बड़ा हुसियार समझ करके और कहा कि आप हमारे बिद्यापीठ में प्रवेश पासकते हैं मैं की पुरान से आचारी से मैं मैं वह एक मिसे से हो चुका हूं सहत से वो पुरान से आचारी करना चाहता हूं उस निमित से मेरे को प्रवेश दे दिया, उहां मैंने प्रवेश पाकर के बड़ा प्रसन्द हुगा, और जहासो मेरे सारी सुक्स्विदाएं, आवास बगएरा साबुन तेर सम बिलता था निश्चुर्ग, उसके बरचाद मैंने दो दिन के बाद मैं अपनी कुंड़नी दि किया, तो साथ दिन तक मैंने घणिश सीखा उनसे, और घणिश सीख करके, और मैंने के अब इतने मैं पढ़नुगा, फलादेश तो मैं उसके परचाद सन्या सास्रम बिले पादले में हैं, उहां से छात्र लोग कुछ आना जाना करते थे, उहां बड़े ब्योसाय चलता थ तो एक-दो छात्रों पढ़ने तो मेरे से कहा कि तुमको भी यह पूजन को करवा देंगो, उसमें प्रकार से मुझको पूजन पाठ में लह जाने लगें, तो मैंने यह इस्थान छोड़ दिया और उहां पर सन्या सास्रम में चला गया, उहां पर स्री ब्रमानंज गिरी ज परते, उनकी करपा से वहां निवास मिल गया और सब आवास हो गया, उसके पश्चार उनी के सिस्थ, श्री विश्वेश्वेश्वरवा नंज जी, वो उहां पर आये तो मैंने उनको पूंडली देख करके, कहा कि तुम यहां के महा मंडली सुर बनोगे, तो मैंने वो भव उस समया, चारीश सार पहले के दिया था, तो महा मंडली सुर में बन गया, उसी बीच मैं वहां से चार-पांच सार रहने के बाद मैं जोतिसका, ऐसा है कि पंडितों से संपर्ख करके जोतिसका अनुभववत किया, और गिंत पढ़े, उसके पश्चार मैं वहां से अपने पून समझ के पून तो था रही, पून तो कोई होता ही नहीं है, लेकिन मैं उहां से चल दिया, और मैं अब हुसंगाबाद में मेरा विवाय का सयोग बना, तो मेरा हुसंगाबाद में विवाय हो गया, पश्चार मेरी पतनी की ज़र सो गवर्रमेंट सर्विस मिल गई, और सब संगर्ष करता रहा, उसके बाद मैं उहां से सलकनपूल संस्कित विद्या रहे, उहां पर जो है, मैं भुसंगाबाद आओ, मैं कि अब भंबी छोड़ो, भुसंगाबाद में रहेंगे, तो उहां रहते रहते, एक जो मेरा यासा ब्यार्ष का रहा, तो मन न लगे, तो क्या करनाचे सलकनपूल संस्कित विद्या रहे मैं, और मैं प्रधानाचारी हो गया, वहां जा करके मुझे चार सो रुपया मैना मिलता था, उस जमाने में चार सो रुपया मैना बहुत बड़ी चीज थी, वहां पर अध्यापन कारी कराते गए, छे मैने के बाद मैं व तो वहां इंटर्वू मैं लेट पहुचा, तो हो गया था इंटर्वू, मैं साम को पहुचा था, तो मैंने के वहां का राग रंग देखता रहा, एक घंटा वहां राग रंग देखता रहा, तो बार बार जो पुल्पती वहां से जाते थे, तो सुलक्षा गाड़ उनको द मेरे को बड़े आनंद की अन्भूती हो गई क्योंकि मैं भारण से संस्विस्द्याले में चात्रसंग का अध्यक्ष हुआ करता था तो उन्होंने अब बैसे उनको कैंसे मिला जाए मैंने वहीं बैठे-बैठे चिट्थी लिखी पंडित विद्वान आ रहे थे तो उनको मैंने चिट्थी दे दी और उन्होंने मेरे को वहां पर प्रस्ताद कर दिया जब मैं वहां पूंचा तो मालवीजिन देख के बड़ा प्रस्ताद कर दिया और रात्री में आठ बजे ज चिट्थी जब तक दर्सन ने करो ने को आने नहीं आएगा तो उहां के एक विद्वान थे जो जोथे स्विवागत ध्थे उनका सहारा में ने लिया को उनके सहयोग से और महरसी जी से मिला प्रस्म दर्सन महरसी जी करने के बाद में गदगद हो गया मैं आज भगवान के दर्शन हो गारें, तो महरसी जी ने मैं भिद्या पीठेट बनाने मिरया है मैं भिद्या पीठेट बनाना ही चाहता हूं, तो सिर्सा आप से जो भी आप आदेस और लिए महरसी जी निका अगर है बीज़ा बन गया और सब जर्मनी की तैयारी हो गई तो जर्मनी जाने के लिए एक रामेशुर सास्त्री उम्में हम दोनों को जर्मनी का बीज़ा तैयार हो गया अब उन्हों महरसी जी ने फिर स्वाम को मिलने जाते थे जर्मनी जाने के पहले अब मैं गया दूसरे जर्मनी तुम नहीं जाओगे ये रामेशुल सास्त्री जाएंगे अब मेरा दिमाग खराब हो गया फर मैंने सोचा कि आप क्या करना चाहिए तो 24 गंटे एकदम विद्या ले छोड़ने का मन बनानी है मैं आप यहां से चल देना चाहिए साम को महरसी जी ने गाड़ी भेज दी मेरे पास और कहा कि उनको गोरी संकर को गुलाब कि तुम विद्या पीठ का बोल रहे ते तो कहां बनाओगे मैं कि मैं हुसंगाबाद का रहने वाला हूं और जगह मिल जाए जमीन मिल जाएगी तो मैंने विद्या पीठ बनाने के प्रकार से यह जमीन अपन तरास लेते हैं तो मैंने एक जमीन देना शुरू किया फिर दूसरी तीसरी दी चौतिली दारू की भट्टी जो लगती उन्हों को जिनकी दारू की भट्टी उनको समझा बुजा करके मैंने कि यहां पर विद्या पीठ बने गए ऐसा करें उनको उपदेश देना शुरू कि इस प्रकार से मैंने बाउनिकर जमीन खरीद लिए बाउनिकर जमीन खरीदने के पश्चात महरसी जी ने कहा अब चात्र लाओ तो मैं एक जीप जैनी थी तो जीप से पूरे मध्यपदेश के दस पचीज जिदों में घुमा और एक हजार चात् हैं अभी तो जमीन खरीदी है तो अब उनके लिए हुली पुरा में उनका पुराना एक आश्रम दस साथ से बंद था उसमें 2000 शात्र रह सकती इतना बड़ा आश्रम बना था वो बिल्डिंग बनी हुई थी उहां पर मैंने बैठ करके और बिद्या पीठ बनाने के लिए औ चात्रों को वहां पर रख दिया और यहां पर जमीन खरीदी थी दाखिर खारिद करके और निर्मान करिए टेंडर निकादा और बिल्डिंग बनवाई और उसके बाद महरसी जी के नाम से क्या है कि पूरे नगर में हुसंगाबाद में मेरा जुरूस निकला संभान मेरा प आस्रम के गजट में सम्मे कुलपती छप गया मैं उनके जो ऐसो डेड़ सो बिद्या पीठ हैं भारत में और ऐसो एक सो आठ देशो में उनके जो ऐसो आस्रम बने हुए हैं तो फिर महरसी जी ने कहा कि अब तुमको मैं सारे विस्व में घुमा दूँगा तो दो साल के बा दोस्तो इस इंटरस्टिंग इंटरिव्य का दूसरा भाग सीग्री प्रकासित हो रहा है बने रही हमारे साथ वीडियो को लाइक शेयर कर चैनल को सब्स्राइब करें बैल आइकून करें बहुत बहुत धन्त